Mumbai New York Air India flights में बम की धमकी, विमान Delhi डाइवर्ट किया गया, दो पैसेंजर सवार थे। मुंबई से न्यूयॉर्क जा रही Air India flight की बम से जोन उड़ाने की धमकी मिली, जिसके बाद फ़्लाइट को Delhi डाइवर्ट कर दिया गया। विमान फ़िलहाल Delhi की इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर खड़ा है। विमान में दो पैसेंजर सवार थे। सभी यात्रियों को नीचे उतारकर विमान की तलाशी ली जा रही है। अभी तक कुछ भी संदिग्ध नहीं मिला। पिछले पाँच दिनों में फ़्लाइट में बम की धमकी का यह दूसरा मामला है। 9 अक्टूबर को भी लंदन से Delhi के लिए उड़ी विस्तारा एयरलाइन की फ़्लाइट यूके 18 में बम की सूचना दी गई थी। फ़्लाइट के Delhi पहुँचने से करीब साढ़े तीन घंटे पहले एक यात्री ने प्लेन के टॉयलेट में धमकी भरा टिश्यू पेपर देखा। उसने क्रू मेंबर को सूचना दी। फ़्लाइट में करीब 300 यात्री क्रू मेंबर सवार थे। सुरक्षा जाँच के चलते पैसेंजर करीब पाँच घंटे एयरपोर्ट पर ही फंसे रहे। Air India की मुंबई से तिरुवनंतपुरम जा रही फ़्लाइट छह सौ सत्तावन में बम की धमकी मिली थी। विमान तिरुवनंतपुरम पहुँच चुका था, तभी पायलट ने बम की सूचना दी। फ़्लाइट में 135 पैसेंजर सवार थे, सभी को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। तिरुवनंतपुरम एयरपोर्ट पर इमरजेंसी घोषित की गई थी। फ़्लाइट को आइसोलेशन में बम ले जाया गया, जाँच में कुछ नहीं मिला। अकासा एयर की Delhi मुंबई फ़्लाइट और इंडिगो की चेन्नई कोलकाता फ़्लाइट में बम की सूचना मिली थी। अकासा एयर की फ़्लाइट को अहमदाबाद डाइवर्ट किया गया था। फ़्लाइट में एक बच्चा और छह क्रू मेंबर सहित एक सौ छियासी पैसेंजर सवार थे। Delhi से मुंबई के लिए उड़ान भरने के बाद फ्लाइट्स में सिक्योरिटी अलर्ट मिला था। इसके बाद सुबह दस बज के तेरह मिनट पर अहमदाबाद के सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर फ़्लाइट की सेफ़ लैंडिंग कराई गई। अभी जाँच की जा रही है।